हेलो चिंड्रेंस वेलकम बैक ट्यू पॉर्म लेर्निंग फोर्ट वंस अगें आज हम क्लास्पूल का टॉपिक करने जा रहे हैं कवर करेंगे इन इस वीडियो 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 टॉपिक ऑफ फोटो संथेस्स इस में परकार संसलेशन तो स्टार्ट करते हैं साथ पढ़ेंगे और समझेंगे नश्टार्ट अब मोश्ट इंपोर्टेंट पंक्शन ओफ लीव इस तो में फूर्ट फॉर्ट प्लांट इस्वीन जो प्रोसेस है घुजन बनाने के जो परकिरिया है पॉल्वो की उसी परकिरिया को कहते हैं फोटो सेंथेस्स ओके नेक् इस प्रोसेस इस पोल्ट फोटो सेंथेस्स यह वोजन बनाने के लिए एर वाटर एंद सल्लाइट का यूज करते हैं और वेकिंग फूड ओके हैं तो देख लेक्ते हैं विद दा एल्फ ओप डायकराम समझेंगे वन्स अगें फिट से तो इस इस आ रूट अब देख सकते हैं यह रूट है सबसे पहले जो जड़े होती है वो पानी सोखते हैं मिट्टी से एंड आफ्टर उसके बाद जो पानी होता है वो पानी प्लांट के सभी फावों में डिस्टिब्यूट किया जाता है स्ट्रेट किया जाता है उसके बाद क्या होता है दा में फंक्शन स्टार्ट इन लीव जो ही में बनाने की परिक्रिया है वो लीव में स्टार्ट होती है तो यहां पर एक क्लोरोफिल होता है इन स्टार्शों में लयक्ष्ड जाता है तो carbon dioxide जो leaf में enter करता है by the help of stomata stomata के help से यहां से carbon dioxide air से by through the air इसमें enter करता है और sunlight भी यहीं से enter करती है carbon dioxide sunlight and water जो observe किया गया था by the soil of soil से तो यह सभी मिलके बनाते हैं अपना खोजन ठीक है और उसके सासाथ बनाते हैं oxygen oxygen तो oxygen वापस air में release कर दी जाती है और food plant द्वारा observe कर लिया जाता है तो that is the process of photosynthesis तो हम समझ गए हैं तो एक वार recap कर लेते हैं first of all photosynthesis के लिए हमें carbon dioxide चाहिए and with water plus sunlight all three इन सभी से बनता है हमारा food food for plant these all process these all process are called photosynthesis ओके यह पूरा process के लागता है photosynthesis I hope things are predicted by this video तो मिलते हैं next video में with next topic